Permeate का क्या मतलब होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Permeate का मतलब होता है चूना। यहाँ पर ध्यान रखिएगा, एक तो जो चूना पत्थर होता है वो चूना होता है, पर ये चूना का मतलब है कि किसी चीज़ में से किसी चीज़ का रिसना, यानी कि मान लीजिए आप किसी चीज़ में पानी भरकर लाए और उस घड़े में हल्का हल्का जो कोई छेद था और पानी उसमें से बूंद बूंद करके निकलने लगा, तो उसको चूना कहते हैं या रिसना कहते हैं। इसके अलावा इसका अर्थ होता है समाना, छेदों में से होकर जाना, आर पार निकलना, घुसना, में फैल जाना या व्याप्त हो जाना, यानी कि किसी चीज़ का या तो किसी चीज़ में फैल जाना या किसी चीज़ से रिसना को हम Permeate कहते हैं। यानी कि Permeate means to spread throughout और penetrate something, often implying a gradual and pervasive diffusion, यानी कि धीरे धीरे किसी चीज़ का किसी चीज़ में फैल जाना या रिस जाना को हम Permeate करना कहते हैं। जैसे कि आप ये कहें कि बारिश का पानी मिट्टी में समा गया जिससे नीचे के पौधों को पोषण मिला, तो आप कह सकते हैं the rain water permeated the soil nourishing the plants below.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।